गारंटी लेता हूं अगर आप पूरा अगर इस साठ दिन के शेड्यूल को फॉलो करते हैं, अभी से अगर फॉलो करते हैं, क्योंकि अभी आपके पास बहुत कम मतलब बहुत समय पड़ा है SSC GD 2025 के लिए, तो साठ दिन अगर आप तैयारी करोगे जिस प्रकार मैंने बताया है, ठीक है, तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। फ्रेंड्स मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने SSC GD में पच्चीस में से पच्चीस क्वेश्चन सही किए, तो आप भी कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि SSC GD के अंदर मैं तो रीजनिंग ही एक ऐसा टॉपिक है जो आपका सिलेक्शन आगे ले जाता है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे और अपना SSC GD भर्ती 2024-25 मतलब नई वाली वैकेंसी की यहाँ पर तैयारी में लगे होंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि SSC GD भर्ती 2025 के अंदर आप मैथ के अंदर पूरा में से पूरा स्कोर किस प्रकार कर पाओगे, मतलब जो 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 20 के 20 किस प्रकार सही कर पाओगे, एकदम रियल आपको स्ट्रेटजी आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, किस प्रकार मैंने तैयार की 2018 के अंदर। और आप सभी को पता है मेरा पेपर के अंदर 100 में से इक्यानवे नंबर था और मैथ के अंदर मेरा 25 में से 25 क्वेश्चन सही था, रीजनिंग के अंदर मेरा 25 में से 25 क्वेश्चन सही था, हिंदी के अंदर मेरा 25 में से 25 क्वेश्चन सही था और जो जीके जीएस है उसमें मेरा 25 में से 16-17 क्वेश्चन सही था। ठीक है, तो आज का ये वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर रहने वाला है कि SSC GD भर्ती 2025 के अंदर आप मैथ में जो बच्चे कमजोर है वो अपना हाई स्कोर किस प्रकार अचीव कर पाएंगे, मतलब मैथ के अंदर बढ़िया से स्कोर किस प्रकार कर पाएंगे। 20 में से 20 की मैं आपको इस वीडियो के अंदर मैं गारंटी लेता हूं, अगर आप जो स्ट्रेटेजी जो मैं इस वीडियो के अंदर आपको बता रहा हूं अगर इसको फॉलो करते हो तो आप 20 में से 20 क्वेश्चन सही करके आओगे, क्योंकि मैंने भी किया है तो मैं मानता हूं अगर मैं कोई काम कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हैं। आप सभी को पता है मेरा टेंथ के अंदर पचास प्रतिशत स्कोर था, मतलब पचास प्रतिशत मार्क थे। ट्वेल्थ मैंने दो बार की थी, फिर मैंने एक पहली बार मेरे तिरपन प्रतिशत थे और बाद में मेरे साठ प्रतिशत थे, लेकिन फिर भी मैंने SSC GD की तैयारी की और पेपर के अंदर सौ में से इक्यानवे नंबर लेके आया था। ठीक है, तो आप भी कर सकते हैं जब मैं कर सकता हूं। ठीक है, तो आज का ये वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर होने वाला, वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, वीडियो के लास्ट तक बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो यहां पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि SSC GD भर्ती 2024-25 अगर मैथ में आपको सिलेक्शन करना है वो भी आपको कितने दिन में, दो महीने के अंदर। बिल्कुल फ्रेंड्स आपने सही सुना, साठ दिनों के मैं आपको पूरी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, पूरा शेड्यूल बताऊंगा, किस प्रकार आपको तैयारी करना है, किस दिन आपको क्या पढ़ना है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। तो यहां पर साठ दिनों में पूरे अंक हासिल करने के लिए आपको एक सटीक योजना और निरंतर अभ्यास की आवश्यकता होगी, मतलब आपको प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करनी होगी। ठीक है, इस प्रकार अगर आप प्रैक्टिस करोगे तभी आप बीस में से बीस क्वेश्चन सही कर पाओगे। ठीक है, नीचे मैं विस्तृत शेड्यूल और रणनीति आपको समझा रहा हूं, ठीक है, साझा कर रहा हूं, ध्यान से देखना। सबसे पहले रणनीति के अंदर आपका क्या आता है, ठीक है, रणनीति आप ध्यान से देखिएगा। यहां पर सिलेबस की आपके पास समझ होनी चाहिए कि मेरा मैथ के अंदर सबसे पहले सिलेबस के अंदर क्या क्या चीजें पूछी जा रही है। ठीक है, सिलेबस अगर आप समझ लिए उसके बाद में मान लीजिए आपको एक एक टॉपिक लेना है। ठीक है, आपको आगे बताऊंगा किस प्रकार आपको तैयारी करना है, ध्यान से देखना है। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले ही दिन आपको पूरे सिलेबस को अच्छी तरीके से समझ लेना है। ठीक है, जानना है कि कौन से टॉपिक आपकी ताकत है, मतलब आप किस टॉपिक के अंदर बढ़िया है। अगर मान लीजिए आप बिना तैयारी करके जाते हैं तो भी उन क्वेश्चनों को सही कर ले, कर देते हैं। इस प्रकार के टॉपिक को आपको पहचानना है। ठीक है, इसके बाद में और किन टॉपिक्स में अधिक ध्यान देने की जरूरत है, मतलब किन टॉपिक को अगर आप बार बार पढ़ लेते हैं फिर भी क्वेश्चन गलत आ जाता है, इस प्रकार के टॉपिक को आपको पढ़ना है, ठीक है, पकड़ना है। सबसे पहले आपको सिलेबस को अच्छे तरीके से समझ लेना है, ठीक है। सिलेबस को समझने के बाद में बेसिक पर पकड़ करना आपको। बेसिक मतलब, बेसिक का मतलब क्या होता है, जैसे आपका जैसे प्रतिशत है, ठीक है, अनुपात समानुपात है, आपका साधारण ब्याज है, आपके बहुत सारे टॉपिक होते हैं मैथ के अंदर, ठीक है, उनका बेसिक आपको ज्ञान होना चाहिए कि जैसे प्रतिशत है, प्रतिशत के सवालों को किस प्रकार हल किया जाता है, साधारण ब्याज है तो इस इनके सवालों को किस प्रकार हल किया जाता है। आपके पास एक बेसिक मतलब क्वेश्चनों को हल करने का तरीका आना चाहिए, ठीक है। तो यहां पर आप ध्यान से देखिएगा, हर टॉपिक की बेसिक को अच्छे से समझ लेना है। इसके बाद में यदि आपके बेसिक मजबूत है तो किसी भी सवाल को हम सवाल को हल करना आसान हो जाएगा। मतलब अगर आपको बेसिक आता है तो आराम से आप क्वेश्चन हल कर पाओगे, ठीक है। अगर बेसिक नहीं आता है तब आपको क्या करना है, ठीक है। तो फ्रेंड सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आपको मैथ की तैयारी करना है तो आपको दो बुक आपको अच्छे से खरीद लेना है, ठीक है। मैं आपको फ्रेंड्स अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं, 2018 की वैकेंसी के अंदर मैंने भी यहां पर किरण पब्लिकेशन से तैयारी की थी और मैंने सिलेक्शन लिया था। अब यहां पर किरण ने अब की बार बहुत ही बढ़िया बुक यहां पर लॉन्च की है, यहां पर आप देख पाओगे। अब यहां पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं मैथ वाली ये बुक, ठीक है। मैं एक बार इस बुक को जूम कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। इस बुक की खास चीज क्या है वो आप देखिएगा, ये आपकी सोल्ड पेपर रहने वाली है, ठीक है। इसको आपको परचेज कर लेना है। मैं आपको पूरा शेड्यूल बताऊंगा, ये नहीं कि मैं इस वीडियो के अंदर प्रमोशन कर रहा हूं, मैं आपको शेड्यूल बता रहा हूं। आप इसको ध्यान से अगर समझ लेते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। सबसे पहले मैथ वाली ये सोल्ड पेपर वाली बुक आपको परचेज कर लेना है, ठीक है। तो इसके अंदर आपको 2013 से लेकर 2024 तक के जितने भी टॉपिक्स है वो दिए हुए हैं, ठीक है। टीसीएस पैटर्न के ऊपर है, 2200 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसके अंदर दिए गए हैं, ठीक है। चैप्टर वाइज ये बुक रहने वाली है। मोस्ट इंपोर्टेंट चीज होती है चैप्टर वाइज बुक, तो ये बुक आपकी चैप्टर वाइज रहने वाली है, इसको आपको परचेज कर लेना है, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर आती है। अब यहां पर आपको तैयारी कैसे करना है वो आप जान लीजिए। अब इस बुक को जैसे आप ओपन करोगे तो यहां पर आप देख सकते हैं ये ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है। आपको बताया गया है कि कौन सा चैप्टर आपके लिए कितना प्रतिशत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप देख पाओगे चैप्टर यहां पर आपको बताया गया है, ठीक है। जिस चैप्टर का प्रतिशत ज्यादा है उसको सबसे पहले आपको कवर करना है, क्योंकि उनसे सवाल बहुत ज्यादा बनते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं। इसके बाद में अब यहां पर जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं, मतलब SSC GD एस्पिरेंट के लिए नीचे दिए गए मैथ के चैप्टर बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहां पर मैथ के जो टॉपिक्स दिए गए हैं, जैसे यहां पर क्षेत्रमिति है, समय और दूरी है, समय और कार्य है, प्रतिशतता है, औसत है, बट्टा है और लाभ हानि, इनसे हर एग्जाम के अंदर आपका सवाल पूछा जाता है। तो सबसे पहले इन टॉपिक को आपको अच्छे से कवर कर लेना है, ठीक है। Most important topic for SSC GD, ठीक है। कैसे लाए SSC GD में मैथ में फुल मार्क, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले स्टेप वन में आपको क्या करना है, सबसे पहले आप एक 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 करके चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट को यूट्यूब से फ्री वीडियो से क्लियर कर लेना है। मतलब जैसे यहां पर ये जितने भी टॉपिक आपका मैथ का सिलेबस है, सबसे पहले एक एक टॉपिक आपको उठाना है और मैथ के सारे वीडियो, मतलब आपने देखा होगा यूट्यूब पर आपको कोई भी पेड कोर्स नहीं खरीदना है, ठीक है। यूट्यूब के ऊपर अगर आप देखोगे तो बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूब चैनल है, उनके ऊपर पूरा कोर्स फ्री फ्री के अंदर पड़ा है। आपको क्या करना है, सबसे पहले एक एक वीडियो देखना है और अपना बेसिक अच्छे से कवर कर लेना है। यही बात यहां पर लिखी हुई है। मतलब सबसे पहले आप एक एक करके चैप्टर के कॉन्सेप्ट को वीडियो, मतलब यूट्यूब वीडियो फ्री में आप देख सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत सारे आपके पास SSC GD से रिलेटेड मैथ के जितने भी वीडियो आपको अच्छे से कवर कर लेना है। जैसे यहाँ पर एग्जामपुर है, रोजगार विद अंकित है, इनके चैनल के ऊपर बहुत सारे फ्री के अंदर वीडियो पड़े, आप उनसे तैयारी कीजिए। सबसे पहले आपको वो पढ़ लेना है, कोई पेड कोर्स नहीं करना है, ठीक है। दूसरा स्टेप आपको क्या लेना है, जिस चैप्टर का कॉन्सेप्ट पढ़ लिए उनके question Kiran SSC TCS PYQ chapter wise से प्रैक्टिस करना है। मतलब जैसे मान लीजिए आपने सबसे पहला टॉपिक है जैसे आपका प्रतिशत, ठीक है, प्रतिशत आपको क्या करना है, एग्जामपुर है या फिर रोजगार विद अंकित है या फिर और भी बहुत सारे चैनल है, ठीक है, एसएससी मेकर है, ठीक है, एमडी क्लासेस है, बहुत बड़े बड़े चैनल है, इनके ऊपर फ्री के अंदर क्लासेस भी है। आपको क्या करना है, एक एक टॉपिक वहां पर अच्छे से वीडियो क्लास देखना है। वीडियो क्लास जैसे आप देख लेते हैं, मैंने आपको जो बुक बताई है किरण पब्लिकेशन वाली, वो चैप्टर वाइज बुक है। उसके अंदर जैसे आप मैथ में पहला आपने प्रतिशत टॉपिक अच्छे से वीडियो क्लास देख के क्लियर कर लिया, उसके बाद में आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। चैप्टर वाइज यहां पर आपको ये बुक मिल जाएगी, इससे आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। फिर आपके बाद में यहाँ पर रिपीट करना है स्टेप वन और टू को। जैसे मान लिया पहला आपने प्रतिशत किया, प्रतिशत की वीडियो क्लास देखी, उसके बाद में मैथ किरण वाली बुक है उससे प्रैक्टिस कर लिया, ठीक है। ये आपका हो गया पहला टॉपिक क्लियर। उसके बाद में दूसरा टॉपिक आपको पकड़ लेना है जो भी आप तैयारी करना चाहिए। जैसे आप अनुपात समानुपात है, साधारण ब्याज है, चक्रवृद्धि ब्याज है, ठीक है, समय दूरी है, समय और कार्य है, ठीक है। इस प्रकार बहुत सारे जितने भी टॉपिक आपके मैथ के टॉपिक है उनको वीडियो क्लास देखना है, कहां से, यूट्यूब से, और प्रैक्टिस करना है आपको किरण पब्लिकेशन से, ठीक है। मैं गारंटी लेता हूं अगर आप इस जो टेक्निक है इसको फॉलो कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। एक बार मैं आपको यह भी बता देता हूं कि आपको फिर तैयारी कैसे करना है। फ्रेंड्स मैं आपको साठ दिन की पूरी स्ट्रेटेजी बता देता हूं, ठीक है, आपको ध्यान से देखना है। अब यहाँ पर क्या करना है, जैसे साठ दिनों में पूरे अंक हासिल करने के लिए आप एक सटीक योजना बना लिए, ठीक है। योजना में यहाँ पर आपको पूरा बताऊंगा, जैसे आपको तैयारी की रणनीति, ठीक है, इसमें आपको सबसे पहले सिलेबस की समझ होना चाहिए, ठीक है, सिलेबस आपको देख लेना है। उसके बाद में जो क्लासेज है यूट्यूब से लेना है, प्रैक्टिस करना है किरण पब्लिकेशन के। उसके बाद में बेसिक पर पकड़, तो बेसिक आप कवर कर लोगे, जैसे एक एक टॉपिक आप लेके चलोगे तो आप बेसिक यूट्यूब से आप कोई भी चैनल उठा लीजिए, जैसे एग्जामपुर, आपका रोजगार with Ankit, SSC maker, MD classes, कोई भी, ठीक है, वहां से आप अपना बेसिक कवर कर, कर सकते हैं। इसके बाद में रोजाना आपको प्रैक्टिस करना है, ऐसे नहीं कि आप एक दिन प्रैक्टिस करें, रोजाना आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। इसके बाद में क्योंकि रोजाना प्रैक्टिस करने से क्या होगा, आपकी स्पीड बनेगी और एक एक्यूरेसी भी आपके काम आएगी, मतलब एक्यूरेसी बनेगी आपकी, ठीक है। मॉक टेस्ट और पुराने पेपर, जितने भी मॉक टेस्ट और पुराने पेपर है उनको तो आपको लगाना ही लगाना है। हफ्ते में एक बार मॉक टेस्ट दे और पिछले सालों के पेपर हल करे, इससे आपको अपनी तैयारी का आकलन करने का मौका मिलेगा, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में टाइम टेबल में आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको पूरा शेड्यूल बता रहा हूँ, सात दिन तक आपको मैथ की किस प्रकार तैयारी करना है। तो सबसे पहले आपको पहले चरण के अंदर एक से बीस दिन, मतलब पहले दिन से लेकर बीसवें दिन तक आपको क्या काम करना है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है मैं आपको बता देता हूं। बेसिक को मजबूत करें, ठीक है। अब यहां पर जैसे दिन आता है, एक पहला दिन से लेकर पांच दिन तक, पहले पांच दिन आपको क्या करना है, सबसे पहले नंबर सिस्टम।
नंबर सिस्टम वाला टॉपिक है, होल नंबर वाला, ठीक है। हर दिन दो घंटे बेसिक और एक घंटे आपको अभ्यास करना है, ठीक है, ये आपको काम करना है। हर दिन आपको दो घंटे बेसिक कहां से कवर हो गए, यूट्यूब से, प्रैक्टिस कहां से होगी, किरण पब्लिकेशन से, ठीक है। इसके बाद में अगले छठवें दिन से लेकर दसवें दिन तक आपको क्या काम करना है, तो यहाँ पर दशमलव वाला जो टॉपिक आता है आपका, उसका आपको दो घंटे बेसिक और एक घंटे आपको प्रश्नों की प्रैक्टिस करना है। बेसिक यूट्यूब से, प्रैक्टिस आपका किरण पब्लिकेशन से, ठीक है। मैंने जो आपको बुक बताई है उसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके बाद में ग्यारहवें दिन से पंद्रहवें दिन आपको क्या काम करना है, फंडामेंटल अर्थमेटिकल ऑपरेशंस यानी जोड़ घटाव गुणा भाग वाला जो टॉपिक आता है उसके दो घंटे आपको बेसिक बेसिक आपका क्लियर करना है। बेसिक यूट्यूब से आपका क्लियर होगा, प्रैक्टिस मैंने आपको बता दिया किरण पब्लिकेशन वाली बुक से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी आते हैं, आपका तैयारी और भी बढ़िया हो जाएगा। अब आपको सोलहवें दिन से बीसवें दिन तक आपको क्या काम करना है, तो इसके अंदर इसके अंदर आपको यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, जैसे रेशियो एंड प्रोपोर्शनल, ठीक है, और एवरेज, ये टॉपिक आपको कवर करना है। दो घंटे आपको बेसिक कवर करना है और एक घंटे आपका पर्सन प्रैक्टिस करना है, मतलब क्वेश्चनों की आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। इसके बाद में जो दूसरा चरण आता है आपका, दूसरे चरण चरण के अंदर आपका 21 मतलब 21वें दिन से लेकर 40वें दिन में आप में आपको किस प्रकार तैयारी करना है वो आप ध्यान से देखिएगा। यहां पर आपको क्या करना होगा, महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर आपको फोकस करना होगा। मतलब जो आपका 21वें दिन से 25वें दिन तक आपको पहले कैसे तैयारी करना है, सबसे पहले आपको इंटरेस्ट मतलब जो ब्याज वाला टॉपिक आता है इसमें आपको सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट वाले टॉपिक को कवर करना है। इसको कवर करने के लिए डेढ़ घंटे आपको बेसिक प्रैक्टिस करना होगा। बेसिक आप यूट्यूब से किसी भी चैनल से प्रैक्टिस कर सकते हैं और डेढ़ घंटे आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस मैंने आपको बुक बताई दी है। इसके बाद में आपका जो अगला दिन आता है छब्बीसवें दिन से लेकर तीसवें दिन आपको किस प्रकार तैयारी करना है, तो यहां पर इस दिन आपको प्रॉफिट एंड लॉस वाला और डिस्काउंट वाला टॉपिक क्लियर करना है। इसमें दो घंटे का आपका बेसिक लेना है, एक घंटे आपको क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करना है। इसके बाद में आपका दिन आता है इकतीस से लेकर पैंतीसवें दिन, इस दिन आपको मेंसुरेशन वाला टॉपिक ये आपको क्लियर करना है, जिसमें एरिया वॉल्यूम आता है, ठीक है। दो घंटे आपको बेसिक क्लियर करना होगा और एक घंटे आप क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद में दिन आता है आपका छत्तीस से चालीसवें दिन आपको किस प्रकार तैयारी करना है, तो यहां पर ध्यान से देखिएगा। आपका टॉपिक आता है कौन सा, time and distance and time and work, ये टॉपिक आता है, सिमिलर टॉपिक है। इसमें दो घंटे आपको बेसिक की तैयारी करना है, यूट्यूब से कर सकते हैं, एक घंटे आपको क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करना है, ठीक है। इसके बाद में आपका जो थर्ड लेवल आता है, थर्ड थर्ड चरण आता है, इसके अंदर इकतालीस से लेकर साठ दिन का शेड्यूल बताया गया है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर आपको रिवीजन और मॉक टेस्ट के ऊपर फोकस करना है। इकतालीस से पचासवें दिन आपको रिवीजन करना है, रिवीजन में सभी टॉपिक्स का रिवीजन करें, हर दिन तीन घंटे रोज एक से दो मॉक टेस्ट भी हल करना है, ठीक है। दिन आता है आपका इक्यावन से लेकर साठवें दिन आपको किस प्रकार तैयारी करना है, तो फाइनल रिवीजन और मॉक टेस्ट के ऊपर आपको फोकस करना है। फाइनल रिवीजन लगा लेना है, मतलब जितने दिन आपने तैयारी की है उसका एक फाइनल रिवीजन करना है और मॉक टेस्ट लगाना है। किन दिन, इक्यावन से लेकर साठवें दिन तक, ठीक है। पिछले सभी टॉपिक्स की कमजोरियों को सुधारे, मतलब जो भी आपके आपने जो मॉक टेस्ट देते समय आपने जो आपको पता चला आपकी कमजोरियां, उनकी आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। चार घंटे का फाइनल रिवीजन और हफ्ते में तीन मॉक टेस्ट जरूर करें, ठीक है। हफ्ते में तीन मॉक टेस्ट आप लगाओगे लास्टवें दिन, किस किस दिन, इक्यावन से लेकर साठवें दिन। मैं आपको साठ दिन की पूरी रणनीति बताया हूं यहाँ पे, अगर आप इसको फॉलो कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। अब यहाँ पर और भी आपके लिए इंपॉर्टेंट चीजें क्या हो जाती है, गलतियों से सीखे, मतलब गलतियों से कैसे सीख पाओगे आप, इसके लिए हर मॉक टेस्ट के बाद अपनी गलतियों का विश्लेषण करें और उनसे सीखें। मतलब मॉक टेस्ट लगाने के बाद में आपको पता चलता है कि कौन से टॉपिक में अंदर मैंने कहां पे गलतियां की, उसको सुधारने की कोशिश करें। फिर आपको नोट्स बनाना है, ठीक है। अब नोट्स बनाइए, यानी जब भी आप वीडियो क्लास देख रहे थे, ठीक है, उस समय छोटे छोटे नोट्स बनाइए, ठीक है, जो रिवीजन के समय काम आएंगे, मतलब आप एकदम से फटाक से रिवीजन कर सकते हैं अगर आपके पास छोटे नोट्स होंगे, ठीक है। इसके बाद में स्पीड और एक्यूरेसी पर ध्यान दें। स्पीड और एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि SSC GD में एक घंटे का समय मिलता है और इसके अंदर आपको लगभग 80 सवाल करने पड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे, केवल सही उत्तर देना ही नहीं है बल्कि समय पर उत्तर देना ही महत्वपूर्ण होता है। मतलब सही आंसर देना मोस्ट इंपोर्टेंट नहीं होता है, समय पर आंसर, सही आंसर देना मोस्ट इंपोर्टेंट होता है। इसके लिए आपको अपनी स्पीड और एक्यूरेसी पर ध्यान देना होगा, ठीक है। तो ये थी पूरी रणनीति। अगर आप फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूं, इस रणनीति को यदि आप पूरी ईमानदारी ईमानदारी और अनुशासन के साथ फॉलो करते हैं तो 60 दिनों में मैथ जो सेक्शन आपका मैथ में पूरे अंक लाने की संभावना बढ़ जाएगी। मैं गारंटी लेता हूं, अगर आप पूरा अगर इस 60 दिन के शेड्यूल को फॉलो करते हैं, अभी से अगर फॉलो करते हैं, क्योंकि अभी आपके पास बहुत कम मतलब बहुत समय पड़ा है SSC GD 2025 के लिए, तो 60 दिन अगर आप तैयारी करोगे जिस प्रकार मैंने बताया है, ठीक है, तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। फ्रेंड्स, मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने SSC GD में 25 में से 25 क्वेश्चन सही किए, तो आप भी कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। क्योंकि SSC GD के अंदर मैं तो रीजनिंग ही एक ऐसा टॉपिक है जो आपका सिलेक्शन आगे ले जाता है, मतलब सिलेक्शन के चांस आपके बढ़ा देता है, तो इसको कवर करना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। मैंने आपको पूरी शेड्यूल और रणनीति इस वीडियो के अंदर बता दी है कि 60 दिनों के अंदर किस प्रकार आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। फिर भी फ्रेंड्स, आपका कोई भी डाउट है, कोई भी कमेंट है, तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। और इन जो भी बुक्स बताई है, इन बुक्स को परचेज कीजिए, तैयारी आपकी और भी ज्यादा बेहतर हो जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।